हेलो एवरीवन, आज हम यात्रा वृत्तांत गद्य साहित्य की एक विधा है, यह प्रश्न जो है इसके बारे में बात करेंगे। इसमें आपकी इस पाठ्य पुस्तक में कौन-कौन सी विधाएँ हैं, प्रस्तुत विधा उनसे किन मायनों में अलग है, इस तरह के प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। यह एक लॉन्ग प्रश्न है, लेकिन इसमें जब एमसीक्यू पूछे जाते हैं तो इस तरह के जो चैप्टर हैं आपके उनकी अलग-अलग विधाएँ पूछ ली जाती हैं। Kshitiz ke path और विधाएँ इस प्रकार से हैं। यहाँ पर ल्हासा की ओर चैप्टर की बात चल रही है तो ल्हासा की ओर एक यात्रा वृत्तांत है जिसमें राहुल सांकृत्यायन जी की यात्रा का वर्णन किया गया है। अगर बात करें दो बैलों की कहानी या दो बैलों की कथा, तो यह कहानी के रूप में लिखा गया है। ल्हासा की ओर जो है यात्रा वृत्तांत है, जैसे कि मैंने पहले आपको बताया। उपभोक्तावाद की संस्कृति यह एक निबंध है, ऐसे है। सांवले सपनों की याद एक संस्मरण है जिसमें अपनी याद जो है उनकी पुरानी उसके बारे में लिखा गया है। नाना साहेब की पुत्री मैना को भस्म कर दिया गया, यह एक रिपोर्ताज है। प्रेमचंद के फटे जूते व्यंग्य है। मेरे बचपन के दिन संस्मरण है जिसमें महादेवी वर्मा जी के बचपन की यादों को संजोया गया है। एक कुत्ता और एक मैना यह एक निबंध है, ऐसे है। तो यह पाठ अन्य विधाओं से इसलिए अलग है क्योंकि यह यात्रा वृत्तांत है, यानी यात्रा के जो उनके वर्णन है उसके बारे में लेखक ने यहाँ बताया है, जिसमें लेखक अपनी तिब्बत की यात्रा का वर्णन करता है। यह उनकी यात्रा का अनुभव है, ना कि मानव चरित्र का चित्रण जैसा कि अन्य विधाओं में होता है। जैसे कि इस कहानी में, अ, बैलों का चित्रण है, और अगर हम बात करें यहाँ पर तो ये एक निबंध है, सांवले सपनों की याद, अ, सालिम अली का संस्मरण है, और नाना साहेब की पुत्री मैना को भस्म कर दिया गया, एक रिपोर्ट के रूप में इसे लिखा गया है। तो यहाँ पर अगर प्रश्न आ जाता है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में कि इसमें कौन सी विधा का प्रयोग किया गया है, तो मैंने यहाँ पर आपको सभी चैप्टर्स के जो ये हैं विधा इनमें बताई है, आप इन्हें ध्यान कर लीजिएगा और नोट भी कर लीजिएगा। Thank you for watching.